तो गाइजर ये है स्टारलाइट ये बहुत ही ज़्यादा क्यूट है और मुझे ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है। मैं इसको अपनी गर्लफ्रेंड बनाना चाहता हूँ। पर गाइजर स्टारलाइट को पसंद है ये खतरनाक सा चीता, जो कि मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता।
वाह, ये चीता कितना ज़्यादा पावरफुल है।
और गाइजर यहाँ पर हूँ मैं, जो कि स्टारलाइट को पसंद करता है। पर गाइजर मैं बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर और बिना पावर वाला फ्लैश हूँ। पर फिर भी स्टारलाइट को तो मैं अपनी गर्लफ्रेंड बना कर रहूँगा। स्टारलाइट प्लीज़ प्लीज़ मेरी गर्लफ्रेंड बन जाओ।
अरे चलते फिरते हड्डी के ढांचे, तुम ये क्या बोल रहे हो? मैं तुम्हें अपना बॉयफ्रेंड कभी नहीं बनाऊँगी। तुम देख रहे हो वो सामने चीता, मुझे वो अच्छा लगता है, वो कितना ज़्यादा पावरफुल और मस्कुलर है।
स्टारलाइट मेरी बात सुनो, तुमको वो चीता पावरफुल लगता है ना? अगर मैंने उस चीता को एक फाइट मरा दिया तो क्या तुम मेरी गर्लफ्रेंड बनोगी?
क्या तुम वो भी चीता को हराओगे? ऐसा नहीं हो सकता।
अरे पर हो गया तो क्या तुम मेरी गर्लफ्रेंड बनोगी क्या?
हाँ ठीक है, अगर तुमने चीता को फाइट में हरा दिया तो मैं तुम्हारी गर्लफ्रेंड ज़रूर बनूँगी।
अब देखो मैं क्या करता हूँ। ए चीता, मेरी बात सुन ले, हम दोनों की फाइट होने वाली है। जो भी जीतेगा वो स्टारलाइट का बॉयफ्रेंड बनेगा।
और अब बच्चे ये क्या बोल रहा है? मेरी मसल्स देख और तू अपने आप को देख। अगर अभी थोड़ी तेज हवा चली तो तू हवा में उड़ जाएगा।
उसकी टेंशन तुम मत लो, बस तुम बताओ मेरा चैलेंज एक्सेप्ट करोगे या फिर नहीं?
ओके, मैं तुम्हारा चैलेंज एक्सेप्ट करता हूँ, आ जाओ।
अरे नहीं नहीं नहीं, अभी नहीं, पहले मुझे एक खतरनाक से फ्लैश में अपग्रेड होना पड़ेगा।
क्या इतना टाइम नहीं है मेरे पास? मैं स्टारलाइट को अभी अपनी गर्लफ्रेंड बना लेता हूँ।
अरे नहीं नहीं नहीं, प्लीज़ ऐसा मत करो, मुझे थोड़ा सा टाइम दे दो, मैं पक्का अपग्रेड होकर आकर तुमसे फाइट करूँगा।
अच्छा ठीक है बच्चे, मैं तुम्हें 20 मिनट का टाइम देता हूँ। 20 मिनट में तुम्हें अपग्रेड होना पड़ेगा और हम दोनों की फाइट होगी एक फाइटिंग केज में, और उसमें जो भी ज़िंदा वापस आएगा वो स्टारलाइट को अपनी गर्लफ्रेंड बनाएगा।
ठीक है, मुझे मंजूर है, मैं 20 मिनट में आता हूँ। तो गाइजर अभी मैंने चीता को यहाँ पर एक चैलेंज दे दिया है, 20 मिनट के अंदर हमें अपग्रेड होना पड़ेगा एक खतरनाक से फ्लैश में। और गाइजर उसके बाद चीता और मेरी एक केज फाइट होने वाली है। उस केज में से जो भी ज़िंदा बाहर निकलेगा वो बॉयफ्रेंड बनेगा स्टारलाइट का। मुझे बातें कम करनी चाहिए और काम पर लग जाना चाहिए, क्योंकि मेरे पास सिर्फ़ 20 मिनट है। एक सेकंड, इन अंकल की बॉडी बहुत खतरनाक है। अंकल मुझे आपकी जैसी बॉडी बनानी है, प्लीज़ बनवा दो।
बच्चे, अगर तुम्हें मेरी जैसी बॉडी बनानी है तो तुम्हें ये पिज्जा खाना होगा।
क्या पिज्जा खाने से तो ना बॉडी बनती है?
बच्चे, ये कोई ऐसा वैसा पिज्जा नहीं है, ये है जादुई इंग्रेडिएंट से बना हुआ पिज्जा। इसको खाने से तुम्हारी बॉडी यूँ बन जाएगी।
क्या सही में? फिर तो मुझे ये खाना पड़ेगा। क्या मैं इसको खा लूँ?
बच्चे, ऐसे कैसे खा लोगे? इस पिज्जा के तुम्हें मुझे सौ रुपए देने पड़ेंगे।
क्या सौ रुपए? अरे मेरे पास तो एक रुपया भी नहीं है। रुक जाओ, मैं अभी ला कर देता हूँ। अरे कैसे मुझे जल्दी से सौ रुपए चाहिए, मैं किसी से मांग नहीं सकता, इसलिए इनको मार कर लेने पड़ेंगे। ये लो। तो कैसे फटाफट से पैसे ले लेते हैं। ए मोटे, चल थोड़े पैसे दे। और गाइजर यहाँ पर मुझे सौ रुपए मिल चुके हैं। अंकल मुझे सौ रुपए मिल गए, ये लो।
ओके बच्चे, ये पिज्जा तुम्हारा हुआ।
तो चलो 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 फटाफट से इस पिज्जा को खा लेते हैं। अम नम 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 और गाइजर ये क्या, इस पिज्जा को खाने के बाद मैं तो यहाँ पर अपग्रेड हो चुका हूँ। मुझे स्टारलाइट को बताना पड़ेगा कि मैं कितना ज्यादा खतरनाक हूँ। चीता के बच्चे ये देख, मैं कितना ज्यादा खतरनाक ऑलरेडी हो चुका हूँ और अभी तो मेरे पास और भी टाइम बाकी है।
बच्चे हमें परेशान मत कर, हम दोनों को अकेले रहने दे। हम 20 मिनट बाद मिलेंगे केज फाइट में, उसके बाद ही डिसाइड होगा कौन खतरनाक है। चल निकल यहाँ से।
नहीं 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 नहीं, नहीं अरे कहाँ फेंक डाला मुझे। अरे गाइजर ये क्या, मुझे लगा था मैं यहाँ पर बहुत ही खतरनाक फ्लैश ऑलरेडी बन चुका हूँ, पर उस चीता ने तो मुझे इतना ज्यादा दूर भेज दिया। मुझे लगता है मुझे और भी ज्यादा अपग्रेड होना पड़ेगा, तभी मैं उस चीता से लड़ पाऊंगा। और उसके लिए मुझे चाहिए होगा बहुत सारा पिज्जा। तो जल्दी जल्दी चल के बहुत सारा पिज्जा खाते हैं।
कैसे हो बच्चे, मैं तुम्हारी मदद करने वाला हूँ एक खतरनाक से फ्लैश में अपग्रेड होने के लिए। और अगर तुमने ये खतरनाक चैलेंज कंप्लीट किया तो तुम्हें मिलने वाला है गोल्डन पिज्जा।
क्या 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 क्या, गोल्डन पिज्जा मुझे चाहिए। मुझे बताओ क्या करना है।
तुम्हें ज्यादा कुछ नहीं करना है, बस जंप करना है। सबसे पहले इन तीन मिस्ट्री बॉक्स के ऊपर से।
ये तो बहुत इजी है। चलो काइजर फटाफट से इन तीनों मिस्ट्री बॉक्स के ऊपर से जंप करते हैं। बहुत ही ज्यादा बढ़िया जंप यहाँ पर मैंने कर लिया। ये लो मैंने कर दिया। हल्क मुझे जल्दी से ये पिज्जा दे दो।
रुक जाओ, ये तो इस चैलेंज की सिर्फ लेवल वन थी, अभी तीन तीन लेवल और करना बाकी है। अगर तुमने उन सबको कंप्लीट किया तो तुम्हें ये गोल्डन पिज्जा मिलने वाला है।
हाँ ठीक है ठीक है, बताओ मैं कुछ भी करने के लिए तैयार हूँ।
अब बारी अगली लेवल की, यहाँ पर तुम्हें पांच पांच लैम्बोर्गिनी के ऊपर से जंप करना पड़ेगा बिना टच करे।
ओके ठीक है, तो कैसर अब ये थोड़ा हार्ड होता जा रहा है। पांच लैम्बोर्गिनी, ये बहुत ही ज्यादा बड़ा जंप यहाँ पर होने वाला है, हमें यहाँ पर लैंड करना पड़ेगा। तो कैसर जल्दी जल्दी comment कर दो जंप, अगर आप चाहते हो मैं इसको कंप्लीट कर लूं तो। अगर आप comment नहीं करोगे जंप तो मैं यहाँ पर गिर सकता हूँ।
जल्दी करो।
अच्छा ठीक है ठीक है, तो गाइस comment कर दो जंप और थ्री टू वन गो। और ये बहुत ही ज्यादा बढ़िया जंप मैंने यहाँ पर कर दिया और इन पांचों लैम्बोर्गिनी के ऊपर से भी मैंने जंप कर लिया।
बहुत बढ़िया, तुमने लेवल टू भी कंप्लीट कर दी। अब बारी लेवल थर्ड की। अब ये चैलेंज और भी मुश्किल होता जा रहा है। अब तुम्हें जंप करना पड़ेगा पांच पांच मिनी वोल्केनोस के ऊपर से, और अगर तुम इनके अंदर गिरे तो जाओगे सीधा लावा में।
ओके तो गाइस अब चीजें मुश्किल ज्यादा ही होती जा रही है। अब मुझे जंप करना है इन मिनी वोल्केनोस के ऊपर, वो भी पांच पांच। तो आपको तो पता ही क्या करना है, comment करो जंप, और अगर आपने comment कर दिया जंप तो लाइक और सब्सक्राइब कर देना। चलो इसके ऊपर से जंप कर दे, थ्री टू वन।
नहीं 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 नहीं, और ये क्या, ये तो बहुत ही ज्यादा क्लोज था, पर हमने इन सारे के सारे वोल्केनोस के ऊपर से जंप कर लिया।
बहुत बढ़िया, अब बारी आखिरी लेवल की। वो लेवल बहुत ही खतरनाक है और अगर तुमने उसको भी कंप्लीट किया तो तुम्हें ये गोल्डन पिज्जा मिलने वाला है।
ये गोल्डन पिज्जा तो बहुत ही ज्यादा टेस्टी लग रहा है। जल्दी बताओ मुझे क्या करना है, मैं इसको खाने के लिए बिल्कुल तैयार हूँ।
ये होने वाली है आखिरी और सबसे खतरनाक लेवल। अब तुम्हें जंप करना पड़ेगा इन सारे के सारे हेलीकॉप्टर्स के ऊपर से और लैंड करना पड़ेगा उस प्लेटफॉर्म पर।
अरे अरे ये क्या, यहाँ पर कितने हेलीकॉप्टर्स हैं?
टोटल पंद्रह हेलीकॉप्टर्स है, सबके ऊपर से जंप करना होगा।
ये तो बहुत ही ज्यादा मुश्किल होने वाला है, पंद्रह हेलीकॉप्टर्स। अरे काइजर, इस बार तो मुझे आपके गुड लक की जरूरत बहुत ही तेज पड़ने वाली है, तो जल्दी गुड लक फ्लैश comment कर दो, वरना मुझे नहीं लगता बिना गुड लक के मैं इस चैलेंज को कंप्लीट कर पाऊंगा। तो जल्दी जल्दी लिखो गुड लक फ्लैश, और काइजर comment में जंप इनटू थाउजेंड भी लिख देना, क्योंकि उसके बिना भी मैं नहीं कर पाऊंगा। आपको सबका सब अभी के अभी करना पड़ेगा।
अगर गोल्डन पिज्जा खाना है तो जल्दी करो।
ओके चलो तैयार हो जाते हैं। ओके तो गाइस मुझे लगता है मुझे दुनिया का सबसे खतरनाक जंप यहाँ पर करना पड़ेगा इन सारे हेलीकॉप्टर्स को क्रॉस करने के लिए। तो मैं यहाँ पर बिल्कुल तैयार हूँ। थ्री टू वन गो! बचाओ मुझे, बचाओ मुझे, बचाओ मुझे, बचाओ। नहीं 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 नहीं, और ये क्या, मुझे तो लगा था मैं सारे हेलीकॉप्टर्स को ही फोड़ दूंगा, पर गाइस सर हमने यहाँ पर बहुत ही ज्यादा खतरनाक जंप कंप्लीट कर दिया है। एक और बार करते हैं, थ्री टू वन लेट्स गो। और ये तो सही में बहुत ही ज्यादा खतरनाक है।
बहुत बढ़िया, तुमने ये जंप कंप्लीट किया। मैंने नहीं सोचा था तुम ये कर पाओगे। ये गोल्डन पिज्जा तुम्हारा हुआ।
और गाइस सर फाइनली ये गोल्डन पिज्जा हमें यहाँ पर मिल चुका है। चलो इसको जल्दी से खा लेते हैं और हो जाते हैं अपग्रेड। नम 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 नम। वो गाइस सर अभी आप देख सकते हो मैं यहाँ पर अपग्रेड हो चुका हूँ एक खतरनाक से हल्क फ्लैश में। ये सही में बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। मैं यहाँ पर इन हेलीकॉप्टर्स को उठा उठा कर फोड़ने वाला हूँ। ये लो, ये हेलीकॉप्टर वाला चैलेंज तो सही में बहुत ही ज्यादा बढ़िया था। जंप कर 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 हम यहाँ पर अपग्रेड हो चुके हैं एक बढ़िया से हल्क फ्लैश में, और एकदम ये राजा की तरह है। इसके ऊपर एक मुकुट भी है और पीछे वो पर्दा भी है, तो ये सही में बहुत ही ज्यादा बढ़िया लग रहा है मुझे तो। पर काइजर उस चीता से लड़ने के लिए हमें दुनिया का सबसे खतरनाक फ्लैश बनना पड़ेगा, क्योंकि काइजर कोई मामूली फाइट नहीं होने वाली है, हमारी होने वाली है खतरनाक सी केज फाइट, तो उसमें तो मैं ही जीतने वाला हूं। तो जल्दी जल्दी लाइक और सब्सक्राइब करो और काइजर comment में लिखो पिज्जा, ताकि मुझे और भी बहुत सारा पिज्जा मिलता जाए और मैं उसको खा खा कर अपग्रेड हो सकूं। तो चलो और पिज्जा ढूंढते हैं।
तुम लोगों का स्वागत है इस खतरनाक सी रेस में। ये रेस होने वाली है बहुत ही ज्यादा खतरनाक और प्राइस तो आप सबको दिख ही रहा है, डायमंड का पिज्जा।
अरे गाइस ये तो डायमंड का पिज्जा है। अभी तक मैंने नॉर्मल पिज्जा खाया है और गोल्ड का पिज्जा खाया है, पर अब अगर मैंने ये रेस जीती तो मुझे डायमंड का पिज्जा मिलने वाला है।
रूल्स बहुत ही सिंपल है, रेस होएगी, जो भी फर्स्ट आएगा उसको ये डायमंड पिज्जा मिलेगा। रेस में तुम टक्कर मारो या एक दूसरे को मारो, मुझे फर्क नहीं पड़ता।
ओए मैं फौजी हूँ फौजी, कोई मेरे सामने मत आना, सबको ठोक दूंगा।
अरे तो मैं क्या यहाँ पर रोटियां पकाने आया हूँ? मैं भी सबको मारूंगा।
मैं भी किसी को नहीं छोड़ूंगा।
मैं क्या किसी को छोड़ दूंगा?
सब लोग एक दूसरे को मारना चाहते हैं, पर गाइस रेस तो मैं ही जीतने वाला हूँ।
ओए तो सबके सब तैयार हो जाओ, रेस शुरू होने वाली है, जल्दी जल्दी गाड़ियों में बैठ जाओ।
ओके चलो फटाफट से अपनी गाड़ी में बैठ जाते हैं। तो गाइस अभी आप देख सकते हो रेस यहाँ पर स्टार्ट होने वाली है। 3 2 1 गो, लेट्स गो।
मैं ही जीतूंगा, तुम सब के सब कभी नहीं जीत पाओगे।
और जाओ, मैं जीतूंगा।
अरे काइजर मैं तो सबसे पीछे चल रहा हूँ, मुझे सबसे आगे जाना पड़ेगा। जल्दी जल्दी अपनी गाड़ी को फुल स्पीड में भगाते हैं, पोस्टर्स का यूज करते करते, और अभी मैं थर्ड पोजीशन पर यहाँ पर आ चुका हूँ। चलो चलो चलो, अरे ये क्या, मुझे फिफ्थ पर कर दिया। रुक जाओ, मैं आगे जाकर रहूंगा। इन सबको हमें ओवरटेक करना पड़ेगा। मुझे वो डायमंड वाला पिज्जा कैसे भी करके खाना है। एक सेकेंड, ये ironman सबसे आगे क्यों चल रहा है?
हट जाओ, मेरी गाड़ी सबसे फास्ट है
और इसकी गाड़ी सही में बहुत ही ज्यादा फास्ट है। अरे साइड हो जा, मुझे आगे जाने दे। तो गाइस अभी मैं सेकंड पोजीशन पर चल रहा हूं और बाकी सारे लोग बहुत ही ज्यादा पीछे हैं, पर ironman बहुत ज्यादा आगे चल रहा है। मुझे उस तक कैसे भी करके जल्दी से जल्दी पहुंचना ही पड़ेगा। वो डायमंड वाला पिज्जा तो मैं ही खा कर रहूंगा। जल्दी जल्दी comment करो गुड लक फ्लैश अगर आप चाहते हो मैं ये रेस जीत जाऊं तो। एक सेकंड, spiderman मेरे पास आता।
मुझे जीतना है, मुझे जीतना है, हट जाओ हट जाओ।
अरे नहीं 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 नहीं, नहीं मुझे आगे जाना पड़ेगा। चलो फुल स्पीड में बूस्ट लगाते लगाते चलते हैं, हमें ironman को पकड़ना ही पड़ेगा।
तुम मुझे कभी नहीं पकड़ पाओगे फ्लैश।
आ रहा हूं आ रहा हूं आ रहा हूं, मैं तेरे पीछे ही हूं। और गाइस आप देख सकते हो ironman को ओवरटेक यहाँ पर कर दिया है। अब मुझे बिल्कुल भी रुकना नहीं है, भगाते जाओ भगाते जाओ।
नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता,
ऐसा होने वाला है। गाइस मैं अभी ironman से आगे निकल चुका हूं और वो सही में बहुत ही ज्यादा पीछे है। रुक जाओ, उसकी गाड़ी फोड़ने का ट्राई करते हैं।
अरे ये क्या कर रहे हो तुम, ये क्या कर रहे हो?
अंकल ने पहले ही बोला था कि हम कुछ भी कर सकते हैं। और गाइस सामने हमारी फिनिशिंग लाइन बस आने ही वाली है।
नहीं रुक जाओ रुक जाओ,
आजा आजा ironman पकड़ के दिखा। वो पूरे के पूरे बूस्ट का यूज कर रहा है, पर गाइस सामने फिनिशिंग लाइन बस आने ही वाली है और हम उसको सबसे पहले क्रॉस करेंगे और वो डायमंड वाला पिज्जा हमारा होने वाला है। 3 2 1 लेट्स गो।
नहीं नहीं नहीं, ऐसा कैसे हो सकता है?
और गाइस इसी के साथ सबसे पहले हमने अपनी फिनिशिंग लाइन क्रॉस कर ली। बाकी की सारी गाड़ियों पे हम लगाने वाले खतरनाक खतरनाक बम और 3 2 1 बूम। अरे ये क्या, मेरी गाड़ी ब्लास्ट हो गई, भागो।
बहुत बढ़िया, मैंने नहीं सोचा था तुम ये जीत पाओगे। पहले तुम लास्ट चल रहे थे, उसके बाद तुमने बहुत अच्छी गाड़ी चलाकर फर्स्ट पर आ गए। तुम ये डायमंड पिज्जा खा सकते हो।
और गाइस आप देख सकते हो ये डायमंड पिज्जा मेरा हो चुका है। चलो इसको खा लेते हैं। अम नम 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 नम। और गाइस अभी आप देख सकते हो मैं यहाँ पर बन चुका हूँ एक खतरनाक सा रोबोट फ्लैश। ये सही में बहुत ही खतरनाक है। यहाँ पर क्या चल रहा है? मुझे पुलिस वालों की मदद करनी चाहिए। इन गुंडों को बताते हैं कि यहाँ पर आ चुका है रोबोट फ्लैश और वो इन्हें बिल्कुल नहीं छोड़ेगा। ये लो, इसको भी खत्म करते हैं। तो गाइस हमारी शक्तियां तो यहाँ पर बहुत ही ज्यादा पावरफुल हो चुकी है, पर गाइस हमें लड़ना है उस खतरनाक से चीता से, और उस चीता से लड़ने के लिए हमें बहुत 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 ज्यादा पावरफुल बनना पड़ेगा, क्योंकि आपको याद ही होगा उसने कैसे मुझे उठाकर फेंक दिया था। तो हमें बहुत ज्यादा पावरफुल होना है, उसके लिए और भी खतरनाक पिज्जा खाने पड़ेंगे। गोल्ड, डायमंड और नॉर्मल तीनों पिज्जा तो हमने खा लिए। तो चलो यार फटाफट से चलते हैं और भी पिज्जा खाते हैं ताकि हम अपग्रेड हो सके दुनिया के सबसे पावरफुल और खतरनाक फ्लैश में।
उड़ी बाबा तुम्हारा स्वागत है इस खतरनाक से चैलेंज में। बच्चे अगर तुम इस चैलेंज में जीतते हो तो तुम्हें मिलेगा डायमंड पिज्जा, गोल्ड पिज्जा और नॉर्मल पिज्जा। इन तीनों को खाने के बाद तुम बहुत खतरनाक फ्लैश बनने वाले हो।
अरे ये तो सही में बहुत ही खतरनाक है, मुझे जल्दी से जल्दी इन तीनों चीजों को खाना है।
उड़ी बाबा उसके लिए तुम्हें ये चैलेंज कंप्लीट करना होगा। अपनी इस बाइक पर बैठ के तुम्हें जाना पड़ेगा सारे के सारे ऑब्स्टिकल्स कंप्लीट करते करते। जितने ऑब्स्टिकल्स आए सबको बचते बचाते तुम्हें जाना पड़ेगा फिनिशिंग लाइन पर। एक बार भी अगर तुम नीचे गिरे तो जाओगे सीधा लावा में, तो तुम्हें लावा में नहीं गिरना है और सीधा पहुंचना पड़ेगा फिनिशिंग लाइन पर। और तुमको तो पता ही है अगर तुम फिनिशिंग लाइन पर पहुंच गए तो तुम्हें ये तीनों पिज्जा मिलेंगे।
चलो गाइस ये चैलेंज सही में बहुत ही ज्यादा खतरनाक है और मैं इसको कैसे भी करके कंप्लीट कर कर रहूंगा। तो जल्दी जल्दी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो, और comment में गुड लक फ्लैश comment करना बिल्कुल मत भूलना। और अपन इस खतरनाक सी बाइक को सीधा लेकर निकल लेते हैं। मुझे ये चैलेंज कैसे भी करके कंप्लीट करना है, इसलिए आराम आराम से जाना पड़ेगा बिना नीचे गिरे। और ये फैन से तो मैं बच चुका हूं, इस वाले से भी बचना पड़ेगा। Let's go. और ये क्या हो गया, इस फैन ने तो मुझे टक्कर मार दी, पर गाइस बढ़िया सी लैंडिंग मैंने यहाँ पर कर दी। अभी ये तो चैलेंज शुरू होते ही खत्म हो जाता, तो आप इससे समझ ही सकते हो ये चैलेंज कितना ज्यादा हार्ड होने वाला है। तो फटाफट से अपनी बाइक को भगाते भगाते लेकर जाते हैं सीधा फिनिशिंग लाइन पर। हमें वहां पर कैसे भी करके पहुंचना है। और गाइस इसके बाद हमारी उस चीता से फाइट होने वाली है। मुझे तो बहुत ज्यादा डर लग रहा है, पर गाइस अगर मैंने ये चैलेंज कंप्लीट कर दिया तो तो मैं पक्का ये चैलेंज जीत ही जाऊंगा और उस चीता को भी मैं ही हराने वाला हूं उस खतरनाक सी केज फाइट में। मुझे वो तीनों के तीनों पिज्जा बस कैसे भी करके खाने पड़ेंगे। तो यहाँ से अपनी बाइक को मुड़ा लेते हैं फुल स्पीड में। फिनिशिंग लाइन पर हम अपनी बाइक को लेकर जाने वाले हैं। यहाँ से करते हैं बढ़िया सा जंप और यहाँ पर गिरना नहीं है, नीचे है बहुत सारा लावा। और ये क्या, ये फैन कहां से आ गया? यहाँ से लगता है जंप करना पड़ेगा। लेट्स गो। और ये बढ़िया सा जंप हो गया। मैं यहाँ से नीचे गिर सकता था पर अभी फिलहाल हमने यहाँ पर बैलेंस कर दिया है। यहाँ से भी बैलेंस करना पड़ेगा आराम आराम से। अभी गाइस अभी तो हमने सिर्फ 20% चैलेंज कंप्लीट किया है, अभी तो बहुत ही ज्यादा दूर जाना बाकी है। उसके लिए आपको लाइक और सब्सक्राइब करते रहना है। जिस जिसने नहीं किया लाइक और सब्सक्राइब कर दो और comment में गुड लक फ्लैश तो सबने लिख ही दिया होगा, अगर नहीं लिखा तो जल्दी जल्दी लिख दो वरना मैं यहाँ पे हार जाऊंगा। मुझे यहाँ पर गिरना नहीं है, कैसे भी करके जीतना है। रुक जाओ, मेरे पास एक आइडिया है, यहाँ से एक बढ़िया शॉर्टकट लेने का। 3 2 1 गो। आराम से आराम से आराम से आराम से हमें लैंडिंग करनी पड़ेगी सामने प्लेटफॉर्म पर और ये लैंडिंग हो चुकी है। चलो फटाफट से अपनी बाइक को यहाँ से खुदा लेते हैं। तो गाइस यहाँ से मुझे फिनिशिंग लाइन तो देखने लग चुकी है जो कि अभी भी बहुत ही ज्यादा दूर है। तो हमें अपना बैलेंस नहीं खोना, नहीं खोना। अरे मुझे लगा मैं फिर से गिर जाऊंगा पर अभी हम फिर से बच चुके हैं। मैं तो बहुत ही ज्यादा बार बचते बचते जा रहा हूं क्योंकि गाइस आप सबने गुड लक फ्लैश comment कर दिया। जिस जिसने नहीं किया होगा उन्हीं की वजह से मैं नीचे गिरूंगा, तो सबके सब comment करते रहो। और यहां से कुदा लेते हैं अपनी बाइक को। लेट्स गो। मैं यहां पर नीचे गिर गया पर अभी लावा में नहीं गिरा, तो ये बहुत ही बढ़िया बात है। तो यहां से फटाफट से अपनी बाइक को लेकर चलते सीधा फिनिशिंग लाइन की तरफ। यहां से अपनी बाइक को लेकर चलेंगे, बढ़िया सा जंप करेंगे और गाइस आप देख सकते हो फुल स्पीड में हम जाते जा रहे हैं फिनिशिंग लाइन की तरफ। बीच में आ रहे हैं बहुत सारे ऑब्स्टिकल्स पर उनसे बचते बचाते हम जा रहे हैं। अभी यहाँ पर ये बॉलिंग पिन्स आ चुकी है, इनसे भी हमें बचते बचाते जाना पड़ेगा बिना नीचे गिरे। और ये कौन सा प्लेटफॉर्म है, नीचे देखो कितना सारा लावा है। अगर गलती से भी नीचे गिरा तो मेरी तो हालत खराब होने वाली है, मुझे बचाओ। ये क्या हो गया? तो कहे सर मैं तो यहाँ पर अभी नीचे गिर गया हूं। मैं बोल ही रहा था कि नीचे ना गिरूं, मुझे लगता है आप में से किसी ने गुड लक फ्लैश अभी तक comment नहीं किया, इसलिए तो मैं नीचे गिर गया। अभी अपनी बाइक को वापस से ऊपर लेकर चलते हैं और बहुत ही बढ़िया हम अपनी बाइक को वापस से ऊपर यहाँ पर लेकर आ चुके हैं। अब हमें यहाँ से करना है एक और खतरनाक सा जंप। और गाइस इन सारे के सारे ऑब्स्टिकल से बचते बचाते, फैन से भी बचते बचाते हम आगे जाते जा रहे हैं। और अब हम आ चुके हैं इस खतरनाक से ट्यूब में। तो गाइस 50% चैलेंज यहां पर कंप्लीट हो चुका है, तो सबके सब 50% कंप्लीट comment करो ताकि हम इस चैलेंज को जीत सके। बाकी का 50% बस कंप्लीट करना है, उसके बाद हम लोग खाएंगे तीन तीन पिज्जा। तो क्या आपने कभी डायमंड या फिर गोल्ड या फिर खतरनाक पिज्जा खाया है? तो comment करके बताना सबसे खतरनाक पिज्जा आपने कौन सा खाया है। यहां से अपन बचते बचाते जाएंगे और फटाफट से अपनी बाइक को लेकर चलते हैं सीधा फिनिशिंग लाइन तक। हमें यहाँ पर कोई नहीं रोक सकता। ये लकड़ियां तो बिल्कुल भी नहीं। आराम से आराम से आराम से। और और गाइस आप देख सकते हो इसको भी क्रॉस करते करते हम यहाँ से आ चुके हैं। शॉर्टकट यहाँ से ले लेंगे बढ़िया सा। और गाइस अभी हम पहुंचने वाले हैं टनल्स के अंदर। इस टनल्स के बाद सीधा हमें मिलने वाली है हमारी फिनिशिंग लाइन। आराम से आराम से आराम से आराम से। और गाइस यहाँ पे बारी आ चुकी है हमारी गाड़ी चेंज करने की। हमें जाना है यहाँ से हेलीकॉप्टर्स में। बाकी का चैलेंज हमें लगता है हेलीकॉप्टर्स में करना पड़ेगा, तो फटाफट से इसको उड़ा लेते हैं हवा में। हमें जाना पड़ेगा ऊपर जो टनल से उस तरफ, तो फटाफट से इसको लेकर चलते हैं। मैं सारी की सारी गाड़ी चलाने में बिल्कुल एक्सपर्ट हूं। अरे जैसे एक्सपर्ट बोला सीधा गिर गया। जल्दी जल्दी गुड लक comment कर दो, क्योंकि गाइस फिनिशिंग लाइन बहुत ही ज्यादा क्लोज पहुंच चुकी है और हमारा हेलीकॉप्टर ऊपर नीचे होता जा रहा है। तो जल्दी जल्दी गुड लक फ्लैश comment करते रहो। जिस जिसने कर दिए वो भी एक और बार कर दो। अगर हम आखिर में जाकर लावा में गिरे तो बहुत ही बुरी बेइज्जती होने वाली है। आराम से आराम से लैंडिंग यहाँ पर करानी पड़ेगी। मुझे लगता है यहाँ से हमें बाकी का चैलेंज बोट में करना है। तो यहाँ से करते हैं बढ़िया सा जंप और जंप करके हम लोग लैंड कर चुके हैं। और गाइस सामने बोट मुझे दिख रही है और फिनिशिंग लाइन भी हमारे सामने ही है। आखिरकार जिस चीज का हमें वेट था वो आ चुकी है। हमें बस फिनिशिंग लाइन तक पहुंचना है और हमें वो तीनों के तीनों पिज्जा मिलने वाले हैं। तो चलो अब बिना किसी दिक्कतों के चलते रहेंगे, इन चीजों में से निकलते रहेंगे। लेट्स गो, फटाफट से चलते हैं, यहां से भी निकल जाएंगे। और गाइस सामने फिनिशिंग लाइन मुझे दिखने लग चुकी है। अगर आपको भी दिख रही है तो comment करो यस, और अपन यहां से निकल लेते हैं। चलो चलो चलो, हमें कैसे भी करके फिनिशिंग लाइन पर पहुंचना ही होगा। अंकल प्लीज, अंकल प्लीज कुछ मत करना। और गाइस आप देख सकते हो हम लोग पहुंच चुके हैं फिनिशिंग लाइन पर। अरे कहां जा रहा हूं मैं? और गाइस आप देख सकते हो मैं पहुंच चुका हूं फाइनली इस खतरनाक सी फिनिशिंग लाइन पर। इसका मतलब ये तीनों के तीनों पिज्जा मेरे होते हैं।
उड़ी बाबा बच्चे जल्दी जल्दी खा लो, ये सारे पिज्जा तुम्हारे हैं।
चलो गाइस जल्दी जल्दी इनको खा लेते हैं। अम नम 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 अम नम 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 अम नम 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 नम। और गाइस आप देख सकते हो इन तीनों पिज्जास को खाने के बाद मैं यहाँ पर अपग्रेड हो चुका हूँ एक बहुत ही ज्यादा खतरनाक फ्लैश में। ये फ्लैश तो सही में बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। इसकी मसल्स तो देखो, इसकी पावर्स तो देखो, ये सही में बहुत ही ज्यादा पावरफुल है। तो चलो फटाफट से चलते हैं और उस चीता के बच्चे को खत्म करते केज फाइट में, ताकि काइजर हमारी गर्लफ्रेंड बन सके स्टारलाइट।
तो क्या तुम दोनों तैयार हो इस खतरनाक से केज मैच के लिए?
मैं तो बिल्कुल तैयार हूं, मुझे इसका नहीं पता।
मैं तो कब से तैयार हूं बच्चे, चल।
तो तुम दोनों इस केज मैच में जाओगे और जो भी जिंदा वापस आएगा मैं उसकी गर्लफ्रेंड बनूंगी।
जिंदा तो मैं ही वापस आने वाला हूँ।
दोनों को best of luck, bye bye.
हाँ भाई चीते, डरेगा तो नहीं ना? मैं पहले से बहुत ही ज्यादा खतरनाक फ्लैश बन चुका हूँ, तुझे डर तो नहीं लग रहा?
मुझे कोई डर नहीं लग रहा बच्चे, तू मेरे सामने अभी भी वो चूजा फ्लैश ही है, मैं तुझे नहीं छोड़ने वाला।
तुम दोनों तैयार हो जाओ। 3 2 one go.
मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा, आजा।
चीता, आज तो मैं तुझे बिल्ली बनाने वाला हूँ। ये ले।
हा हा हा, मैं तो बच गया।
अरे कैसर, इसकी हाइट तो बहुत ही ज्यादा छोटी है, अगर मैं इसको पंच मारूंगा तो ऊपर से ही चला जाएगा।
हा हा हा, पर मैं पंच मारूंगा तो तुझे बहुत तेज लगने वाला है। भाग भाग भाग, अब तू भागने के अलावा कुछ नहीं कर सकता।
अबे जाना चिरकुट, अरे इसको तो मैं मार भी नहीं पा रहा। ये ले, अब आया ना मजा, ये ले।
अरे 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 ये क्या कर रहे हो?
मैं इसको अगर अपने पैर मारूंगा तो इसकी हालत यहाँ पर बहुत ही खराब होने वाली है।
अरे रुक जाओ रुक जाओ, मेरी बात सुनो। ये लो।
तेरे इन छोटे मोटे पंच से मुझे तो कुछ नहीं होने वाला।
रुक जाओ, मुझे गुस्सा आ रहा है, अभी मैं अपने भाइयों को बुलाता हूँ। म्याऊं।
अरे ये क्या, ये तो चीटिंग है, ये चार चार चीता कहाँ से आ गए? पर कोई बात नहीं, मैं इन चारों को बहुत ही बुरा मारने वाला हूँ। तेरी ऐसी की तैसी, ये ले। तो गाइस मुझे यहाँ पर इन सारे के सारे चीतास को मारना पड़ेगा, पर ये बहुत ही ज्यादा छोटा है, मैं इसको ढंग से मार भी नहीं पा रहा। अबे निकलना यहाँ से।
याद रखना, तुम दोनों में से जो भी जीतेगा मैं उसकी गर्लफ्रेंड बनूंगी।
अरे यहाँ पर तो चार चार चीता है, क्या चार चार चीता की गर्लफ्रेंड बनेगी?
हा हा हा, हम जीत कर रहेंगे।
अबे जाना यहाँ से, क्यों परेशान कर रहा है? लगता है इन सबको मुझे खत्म करना ही पड़ेगा, अपनी असली पावर्स दिखानी पड़ेगी। इतनी देर से मैं सोच रहा था अपनी असली पावर्स नहीं दिखाई जाए, पर गाइस ये मानता का है। चल फुट यहाँ से, अब तेरी बारी, ये ले। हा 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 चीता, अब तो सिर्फ तू बचा है
ये कैसे हो सकता है, तुमने मेरे सारे भाइयों को मार दिया।
और अब तेरी बारी आ चुकी है। ये ले ये ले ये ले।
अरे मुझे बचाओ, मुझे बचाओ।
गाइजर मैं इस चीता के बच्चे को बिल्कुल नहीं छोड़ने वाला। आ, ये ले वापस से, ये ये ले, इसको तो मैं पूरा का पूरा खत्म कर कर रहूंगा। स्टारलाइट तो सिर्फ मेरी गर्लफ्रेंड बनेगी टिंगे।
मैं हार मानता हूँ, मैं हार मानता हूँ, मुझे छोड़ दो।
आ, ये ले। तो गाइजर इसी के साथ आप देख सकते हो मैंने इस चीता को खत्म कर दिया है।
अरे फ्लैश, अरे फ्लैश, मुझे तो पता ही था तुम ही जीतोगे, तुम ही सबसे खतरनाक हो। आज से तुम मेरे बॉयफ्रेंड, चलो मेरे साथ।
मैं तुम्हारे साथ नहीं चलने वाला, तुम मेरे साथ चलने वाली हो। तो गाइजर फाइनली स्टारलाइट हमारी गर्लफ्रेंड यहाँ पर बन चुकी है।
अरे चलो चलो कॉफी पीने चलते।
हम कॉफी नहीं, हम चाय पियेंगे। तो गाइस आज की वीडियो से इतना ही। अगर आपको अच्छी वीडियो लाइक कर देना, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर देना। पता नहीं सही वीडियो फटाफट से comment करके बता दो। मैं यहाँ पर बन चुका हूँ बहुत ही ज्यादा खतरनाक वाला फ्लैश। जब हमने स्टार्ट किया था तो हम बहुत ही ज्यादा पतले और कमजोर थे, पर अभी हम बन चुके हैं बहुत ही ज्यादा खतरनाक। इंस्टाग्राम और डिस्कॉर्ड डिस्क्रिप्शन में वहां पर जाके ज्वाइन फॉलो करना। और गाइस हम मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।